नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel TecH BaZaR में। दोस्तों, BSNL का इंडिजीनियसली डेवलप्ड 4G network जल्दी ही पैन इंडिया बेसिस पर हमें यूज़ करने के लिए मिल जाएगा। अब इसके साथ ही BSNL के इंडिजीनियसली डेवलप्ड 5G network के लॉन्च होने का रास्ता भी अब यहाँ पर क्लियर होता हुआ नज़र आ रहा है। इसका मतलब है कि BSNL के मेड इन इंडिया 4G के लॉन्च होने के कुछ समय बाद ही हमें BSNL की तरफ से 5G लॉन्च भी देखने को मिल सकता है। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन यानी कि डॉट ने इस शुक्रवार को telecom regulatory authority of India यानी कि ट्राई से ये पूछा था कि आने वाले 5G स्पेक्ट्रम ऑक्शंस में जो 5G स्पेक्ट्रम का बेस प्राइस है क्या उसे कम किया जा सकता है। इसके अलावा डिपार्टमेंट ने यहाँ पर ट्राई को 5G स्पेक्ट्रम जो है वो BSNL के लिए रिजर्व रखने के लिए कहा है। साथ ही आने वाले जो अब ऑक्शन है 5G स्पेक्ट्रम का उससे BSNL को यहाँ पर बाहर रखने के लिए भी बोला है। Taking into account recent policy decision on allocation of spectrum to strategic sector PSU, that is BSNL, and considering the request of BSNL, following spectrum may be reserved for BSNL in all the 22 LSAs and be excluded from the spectrum availability for upcoming auctions. तो यहाँ पर कहा गया है कि जो रिसेंटली पॉलिसी डिसीजंस लिए गए थे स्पेक्ट्रम एलोकेशंस के स्ट्रेटेजिक सेक्टर पीएसयू के लिए, जिसमें आपका BSNL आता है, साथ ही BSNL की जो रिक्वेस्ट थी उसको देखते हुए जो 5G का जो स्पेक्ट्रम है वो BSNL के लिए यहाँ पर रिजर्व रखा गया है सभी 22 LSAs में, और जो आने वाला अपकमिंग 5G स्पेक्ट्रम ऑक्शंस होगा वहाँ से उसे बाहर रखा गया है। जाहिर सी बात है जब BSNL के लिए 5G स्पेक्ट्रम यहाँ पर रिजर्व रख दिया गया है तो उसे ऑक्शन में शामिल होने की यहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो गई है कि BSNL के इंडिजीनियसली डेवलप्ड 4G नेटवर्क के बाद BSNL को यहाँ पर 5G स्पेक्ट्रम भी दिया जाएगा और जल्दी ही हमें BSNL की तरफ से 5G भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।